हेलो गाइज, वेलकम टू जुनेजर टेकनलोजी, तो आज की वीडियो में हम CSS के बारे में जानेगे, CSS क्या होता है, क्या benefit है, और क्या क्या कर सकते हैं, तो चलिए हम अपने notepad में चलते हैं, ओके पिछली वीडियो में हमने anchor tag उसकिया था, ओके हम पहले image tag पे चलते हैं, जैसे हमने image tag में एक उन्हों पहले image वाल open कर लेता हूं, index में था हमारा open with notepad का option ही नहीं है, open with, ओके मैं यही से एक file open कर लेता हूं, hd face में आ भी नहीं रहा है, चलिए मैं एक new create कर लेता हूं फिर और क्या कर सकते हैं, पदा नहीं कहां चलीगी वा file, okay, img src is equal to img.jpg के name से थी, okay, img, img.jpg, alt value, image दे देता है, image, okay, पिछली वीडियो में तो हमने हैं, एकर मैं सेव कर गता हूं इसका result, okay, this is simple आ रही है, पिछली वीडियो में सिंपली जो है, इसके बीच में attribute दे दिये थी यहां पर, यहीं पर हमने एसे attribute दे दिये थी, बट आज हम css के आरप से करेंगे, तो css लिखा कैसे जाता है, okay, css बहुत useful चीज है, इसको आप ignore मत करियेगा, css को भी ध्यान से पढ़ियेगा, okay, पहली बात तो, okay, css को ध्यान से पढ़ियेगा, तो css styling हम two types से कर सकते हैं, एक होता है inline styling, okay, और एक होता है external styling, okay, external के भी दो वे हैं, सो हम पहले external का one way देखेंगे, system, oh sorry, system नहीं style, style, close style, okay, यह भी एक container tag है, container tag मतलब जिसकी opening भी है, closing की है, okay, style में लिखेंगे, img को हम style कर रहे हैं, okay, मैं पहले लिख लेता हूँ, फिर आपको बताता हूँ, img इसके हम width दे देते हैं, width, width, 200 pixels, okay, यह देख लिए, format ऐसे लिखा जाता है, height, height भी, height तो यह automatic ले जाता है, okay, so यह देखे, हमने दिया है img src, okay, अब इसको मैं save करके दिखाता हूँ, इसको मैं styling को बाद में आपको explain करता हूँ, यह हो कहा है, ठीक है, कहा हमने तो यहां कहीं लिखा नहीं, width, height, क्या करें कुछ नहीं, okay, so style कैसे लिखा जाता है, style opening, style closing, ऐसे लिखा जाता है, okay, उसके अंदर हमें लिखना है, img, उसकी width, या height, background अगर को किसी का background दे सकते हैं, यह जो भी property आपको apply करें, simply उसका नाम लिखना है, colon देना है, value देना है, और semicolon देना है, simple काम पतम, okay, so इसी तरह हमने img को दे दिया, चलिए हम anchor tag पर बग करते हैं, anchor tag, अब आपने देखा है, इसमें lines आ रही है, इसको हम पहले remove करेंगे, कैसे remove करेंगे, हम इसमें लिखेंगे, text decoration, text decoration, none, ठीक है, आपको simply यह लिखना है, text decoration none, okay, यह आपको याद करने की चीज है, लेकिन यह आपको normal याद हो जाएगी, okay, text decoration none, text, okay, semicolon, semicolon के बिना वक्त नहीं करेंगे, यह बात आप याद करेंगे, okay, what happens, anchor tag, anchor tag, anchor tag, text decoration, none, file, save, चलिए देखते हैं, okay, नहीं हुआ है, एक मैं इसको, दुबारा, अभी भी नहीं हुआ, okay, मैं समझ गया, क्या दिक्कत है, यहाँ पर एक bracket close करना है, okay, क्योंकि आयम जी का हमने open किया bracket, इसको मैं close भी करना होता है, नहीं तो यह बिल्कुल भी वक्त नहीं करेगा, ओके सो चलिए देखिए, सारी लाइन जो है रिमूव हो चुक्त है, सारी कि सारी अंडर लाइन रिमूव होगी, बट अभी भी यह लिंक है, ओके बट इसका by default color तो black है, यह सारे blue क्यों हो गए, चलिए वह देखते हैं अब, तो आपके से यह देखिए, अब हमें क्या करेंगे, color जो भी anchor tag का color है, red करते हैं, ओके लास्ट वाले में, semi-colon देन आदें आपके मर्जियां, यह सारे red हो गए, यह देखिए, इस सारे normal text हो गए, बट यह देखिए, यह तो बेलकुल वैसे link की तरह काम कर रहा है, इस पे हम click करते हैं, तो open हो जाएगा, okay, use of, okay, so यह देखिए, सारे color red हो गया, अब मान लीजे हमने तो कई anchor use किया रहेंगे, but सब में red को हमें नहीं चाहिए, ठीक है, उसके बारे में बाद में बात करेंगे, ID और class देके हम use करेंगे, वह हम अभी use नहीं करेंगे, अभी आप इतना समझ लीजे, okay, वीडियो को follow करते रहिए, पूरा expert बन जाएंगा, अभी जितना है मैं समझा रहा हूँ, उसकी practice कीजिए, daily at least two-bar practice किया कीजिए हर video की, तब भी आप expert developer बन पाएंगे, okay, so color red हो गया, anchor tag, hover, मतलब जब भी कोई mouse लेके जाएं, anchor tag, यह smartphone में कोटीट करें, anchor tag hover, then क्या हो, text size 20 pixels, okay, text लेके गया, okay sorry, text, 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 okay sorry, text नहीं है, font लेकना है, html font होता है, text application development होता है, okay sorry, मैंने गलती से mixer के लिख दिया, यह देखें, इसका by default size होता है 14 pixels, okay, इसका by default size देखते हैं, अगर आप कुछ भी नहीं देते तो इसका by default 14 pixels देता है, okay, मैंने जैसे इस पर लेके जा रहा हो, तो यह देखें, 20 pixels हो जाता है, चलिए मैं इसको red कर दे, sorry red तो already है, blue कर देता है, color, blue हो जाए, color हम blue करना हो जाता है, अब देखें, यह बड़ा हो रहा है और blue हो रहा है, बड़ा हो रहा है, blue हो रहा है, okay, so यह था CSS का कमाल, ठीक है बड़ा हो रहा है और blue हो जाता है, चलिए एक और प्रोपर्टी है, anchor tag, visited, anchor tag, visited, anchor tag, anchor tag visited, महा लीजे हम, किसी ने anchor tag पर क्लिक करती है, महा लीजे आपको इस task वेबसाइट बना रहे हैं, मजब आपको इस task दे रहे हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वेटसप पर मैसेज करें, जैसे task complete हो जाएगा आपको reward मेलेगा, एक assumption है, मान लीजे, indicate करने के लिए आपने ये काम कर लिया है, ये काम कर लिया, जैसे visitor हो जाता है, color क्या कर दे, black, black तो already, black हो जाए, चलिए देखते हैं, okay, अब चलिए open करके, okay, because हमने already इसे visit कर लिया था, that's why, okay so, क्या हमने, already हम visit कर चुके हैं इसलिक को, okay, इसलिए जो है, अब देखशे, हम तो इसे already visit कर चुके हैं अर लिंक को, okay, इसलिए ऐसा दिखा रहे, so, क्या है, already हम इसे visit कर चुके हैं, मैंने आप आप आपन करके दिखाया, कितनी बार आपन करके दिखाया, प्रिविएस वीडियो में भी हमने यह यूज किया, तो तब हमने उपन किया, इसलिए green आप पहले ही करके देख लीजेगा, इसलिए green आप पहले ही करके देख लीजेगा, okay, new document बना के दिखाया हूँ, so, इसको copy करता हूँ, Ctrl C, new document, Ctrl V, Ctrl S, visited anchor, okay, name कुछ भी रख सकते हैं, मैं visited anchor.stm लख रहता हूँ, okay, क्योंकि मैं को पता हुँची न, बहुत सारे documents होते हैं, so, यह किसका है, यह किसका है तो, okay, इसलिए भी ऐसा रहा है, so, मौ अलड़ी विजिट कर चुके हैं, so, शे शायद वर्क नहीं कर रहा है, आप एक पर अपने में ट्राइ कीजिएगा, और ना हो यह तो comment जरूर करिएगा, okay, यह से देखें, जैसे हमने रखा था, hover पा, okay, so, बस हम यही कर सकते हैं, CSS में, okay, आगे कुछ होगत और बताएंगे, आज की वीडियो में इस इतना ही, अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई हो, तो वीडियो को लाइक कर दिजिए, वीडियो को शेयर कर दिजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिए, thanks for watching,